विल्कम दोस्तों आज के स्यूडियो में हमारे पास एक चार्जिव मोडिल है जो की टीपी 5100 को चार्ज करने लिए कामना आता है तो यह हमारे पास 7.4 वोल्ड की बेक्टरी है जो हमने बना रखी है तो इसको कुछ इस परकार से सेट का यहां पर उप्शन आता है तो मैं एड़ाप्टर और इस मोडिल में यहां पर नीचे आउट फूड़े यहां पर बेटरी को कनेक्ट करना होता है पोजिटिव और नेगेटिव में तो यह जुगाट प्रदर का चार्जर है जो की 7.4 वोल्ड को बेटरी को चार्ज करने लिए कामना आता है तो सकते पेले में इंपूट के वायर लगा देता हूं 12 वोल्ड वाले है तो मैंने दोने वायर को कनेक्ट से कर दिया देख सकते हैं यह हमारा चार्जर है तो इसको मैं आपको चला के दिखाओंगा सबसे के लिए यह किस परकार से वर्ट करता है तो अभी मैं इसको पाउर सप्लाई में जिस सप्लाई में ह को यह हमारा फूर चार्जर दिखे टेंगैटर जो डेक सब्सक्राब कर देखा है जो नेले कलर में इसका ऊट-र में आपको दुका देता हूं आ यह हमारी पोर वोल्ड की लिएचार्ज जी कर सकता है तो आपको वल्ते दिखाता हूं कि दिखता आफ 8.4 वल्ट बता रहा है तो मैं आपको बेटरी ये वल्टेज चेक करके दिखाते रहा हूं अगे इसको अमारी बेटरीय भी डिक्षार्ज चे फोर्फूलेट वल्ट बतारी है कि दोनों डर्मियोंस को मुझे पोसिटिव में पोसिटिव को और नेगेटिव में नेगेटिव को कनेक्ट कर दूगा तो इनको मैंने कनेक्ट कर दिया है अब मैं इसको चार्जिंग पर लगाऊँगा जैसे हमको इस चार्जिंग में लगाए देख सकता है आप तो इसमें रेट कलर की इंडिकेशन लाइट चल चुकी है तो अब इसको फूल चार्ज होने में 40 से 43 मिनिट लगते हैं तो देख सकता बियू कलर की लाइट वह चुकी है बेक्टरी तो आपको वोल्टेज चेक करके दिखा दो रहूं सके तो आप देख सकते हुए हमारी 7.2 वोल्ट की अप्रोक्समारी ये चार्जिंग हो चुकी है बेक्टरी अधिकर कर सकते हैं तो इसका अलावा भी आप बेटरी को अलब परिके से चार्ज कर सकते हूं तो मैं आपको दिखाता हूँ यह है तीपी 446 मोडिल इसकी साहिता से मैं आपको 40 करके दिखाऊंगे अपले वीडियो में तो आप जैनल को सब्सक्राइब कर लोए ना और वीडियो को सनाया तो लाइक जोशिफा देना और वीडियो को अपने दोस्तों की साथ सेर्ड जैनल स दोस्तों कर ल्या हूँ जिए जैनल को वीड़ performs अपले देनल ुवपीर लूमर माने अजह जए पादर्सलिव को अपलेए अनल खा लोगald ॉपव़एंगे एक दोस्तों को दिखें ख 행복cker दोस्तों कर दोस्तों हवाईliestों और यह कूओभ इस थांना ॉज भinkyभाई श्मर क